हाय, लाइफ में डिसिप्लिन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हाँ, हम सभी को ही तो ये पता है, पर हम फिर भी एक continuous stage of discipline follow क्यों नहीं कर पाते? क्यों हम रोज़ सुबह जल्दी नहीं उठ पाते? क्यों हम रोज़ एक से दो घंटे बुक्स रीड नहीं कर पाते? या और कोई काम जो आपने ठीक किया हो कि आप रोज़ करोगे पर फिर भी क्यों नहीं कर पाते? तो इसके काफ़ी सारे रीजंस और एक्सक्यूजेस है। आप कह सकते हो कि भाई प्रोक्रेस्टिनेशन है और ये वो, पर इसका सोल्यूशन या आंसर एक ही है, जो अगर आप एक बार अच्छे समझ गए तो आप किसी भी काम में डिसिप्लिन रह पाओगे। एंड वो आंसर है, what you want in life will come after what you don't want to do in life. आप जो चाहते हो ज़िंदगी में, जैसे अगर आप अच्छी बॉडी बनाना चाहते हो या फाइनेंशियली फ्री होना चाहते हो या कुछ भी और चाहते हो ज़िंदगी में, तो उसे पाने के लिए आपको वो काम करना पड़ेगा जो आप बिल्कुल भी करना नहीं चाहते। जैसे एक अच्छी बॉडी बनाने के लिए आपको रोज़ सुबह उठना पड़ेगा, एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, फाइनेंशियली फ्री होने के लिए अभी से कुछ करना पड़ेगा, मल्टीपल इनकम स्ट्रीम्स बिल्ड करने पड़ेंगे, बिजनेस करना पड़ेगा, अपनी अच्छी नेटवर्क बनानी पड़ेगी एंड और भी बहुत कुछ करना पड़ेगा। तो इन शॉर्ट ये बात अच्छे से घुसा लो अपने दिमाग में कि डिसिप्लिन रहने का मतलब वो काम करना है जो आप बिल्कुल भी करना नहीं चाहते। मतलब डिसिप्लिन रहना हार्ड है। यस, ये बहुत हार्ड है, पर इसलिए ही जो डिसिप्लिन रहते हैं उन्हें सब कुछ मिलता है जो वो चाहते थे। यही है Self discipline का सच कि ये बहुत मुश्किल है फॉलो करना और इसलिए ही ज़्यादातर लोग गिव अप कर देते हैं। अभी आपने डिसिप्लिन रहने के सच के बारे में तो जाना, और टू बी ऑनेस्ट आपको बस इतना ही जानना है कि डिसिप्लिन रहने का मतलब वो काम करना है जो आप करना नहीं चाहते। अभी मैं आपको पांच स्टेप्स बताऊंगा जो आपको और हेल्प करेंगे किसी भी काम में ज़्यादा डिसिप्लिन रहने के लिए। मगर सबसे ज़रूरी यही समझना है कि डिसिप्लिन रहने का मतलब वो काम करना है जो आप करना नहीं चाहते। इसलिए ये लाइन मैं हर एक स्टेप के बाद बताऊंगा ताकि ये आपके सबकॉन्शियस माइंड में हिट करे एंड आप इसे पूरी तरह समझ जाओ। Step number one, find your why. Discipline रहने के लिए आपको सबसे पहले जानना पड़ेगा आप आखिर डिसिप्लिन रहना क्यों चाहते हो, क्योंकि अगर आपको ठीक से पता ही नहीं होगा कि आप वो डिसिप्लिन क्यों फॉलो कर रहे हो तो आप उसे ज़्यादा दिन तक कंटिन्यू ही नहीं कर पाओगे। इसलिए आपके डिसिप्लिन होने के कारण को जानना पहले सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। नॉर्मली ज़्यादातर लोग Self discipline रहने का एक अच्छा कारण ढूंढने में फेल हो जाते हैं, जिसलिए कुछ समय के बाद उन्हें अपना डिसिप्लिन फॉलो करने में बहुत मुश्किल होती है। तो कैसे डिसिप्लिन रहने का एक अच्छा कारण ढूंढ निकाले? वेल, सच कहूँ तो इसका कोई बहुत अच्छा कारण तो नहीं है, पर आप एक काम कर सकते हो। आप किसी दिन सुबह को या रात में जब भी आपके आसपास का माहौल शांत रहता है तब एक जगह में बैठकर विजुअलाइज कर सकते हो कि आप वो काम सच में कर रहे हो। जैसे मान लो अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो तो आप बैठकर ये विजुअलाइज कर सकते हो कि आप हेल्दी फूड खा रहे हो, हर दिन एक्सरसाइज कर रहे हो, क्योंकि जब आप कोई काम करने का इमेजिन करते हो तब आपका ब्रेन आपको वो काम सच में करने के लिए बहुत एक्साइटेड करता है।
नॉर्मली जो ज़्यादातर लोगों का कारण होता है डिसिप्लिन रहने का, वो ये है कि वो अपने लाइफ को और बेहतर बनाना चाहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कोई मोटा आदमी वेट लॉस क्यों करना चाहता होगा? ताकि उसकी बॉडी थोड़ी अच्छी दिखे, वो ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे और लोग उसका मजाक ना उड़ाए। तो यहाँ पर उस आदमी के एक डिसिप्लिन फॉलो करने का कारण तो सही है, मगर प्रॉब्लम्स तो फिर भी आएंगे। जैसे कभी-कभी कुछ स्वीट डिजर्ट्स या चीज़ी पिज़्ज़ा खाने का बहुत मन होगा, पर उसे वही खाना पड़ेगा जो वो खाना पसंद नहीं करता। Step number two, don't let your emotions control yourself. आपका कोई भी डिसिप्लिन फॉलो करने का सही कारण जानने के बाद आपको वो फॉलो करना तभी स्टार्ट कर देना चाहिए। कभी भी सही समय के लिए वेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि कहते हैं ना, जब जागो तभी सवेरा। वैसे ही कोई भी चीज़ स्टार्ट करने का सही समय वही होता है जब आप उसे स्टार्ट करते हो। पर नॉर्मली हम इंसान किसी भी चीज़ का सही और गलत समय हमारे इमोशंस के ऊपर बेस करके डिसाइड करते हैं, जो हमें कभी भी नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि जैसे मान लो आज शनिवार है, आप हर रोज़ देर से उठते हो और आज सुबह उठकर आपने डिसाइड किया कि कल से आप बहुत जल्दी उठोगे। फिर जब आप आज रात को सोने गए तब आपको याद आया, अरे कल तो रविवार है, आपका ऑफिस, कॉलेज या स्कूल जो भी होता हो वो तो कल बंद है। तो तब आप सोचते हो, अरे छोड़ो यार, आज ज़्यादा सो लेता हूँ, सोमवार से जल्दी उठूंगा। और ऐसे करके कितने सोमवार चले जाते हैं आपको पता भी नहीं चलता। हाँ, आप में से कई लोग अभी सोच रहे होंगे नहीं ऐसा नहीं होता, मैं इस हफ्ते से नहीं हो पाया तो क्या हुआ, अगले हफ्ते से ज़रूर उठूंगा। पर दोस्त, ये सुबह उठने की शनि रविवार की कहानी मैंने आपको किसी बुक से नहीं बताई। एक्चुअली मैं पहले ऐसे सोचता था, पर अभी मुझे पता है कोई भी चीज़ स्टार्ट करने का सबसे अच्छा टाइम होता है अभी, क्योंकि कोई चीज़ स्टार्ट करने का एक अच्छा टाइम करके कोई चीज़ होती ही नहीं। बस ये हमारे इमोशंस है जो हमें रोक रहे हैं वो चीज़ स्टार्ट करने से। और आपको कभी भी अपने इमोशंस पर डिपेंड नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारे इमोशंस रोलर कोस्टर की तरह होते हैं, कभी बहुत ऊंचे कभी एकदम नीचे। इसलिए आपको Self Discipline तभी भी रहना पड़ेगा जब आपको रहने का मन ना भी हो, क्योंकि आपको जो चाहिए वो पाने के लिए आपको करना पड़ेगा वो जो आप करना नहीं चाहते। Step number three, create a action plan. एक अच्छे प्लान के बगैर कुछ भी करना बहुत मुश्किल होता है। जैसे मनी हाइस्ट में प्रोफेसर के पास एक प्लान था जिसके अकॉर्डिंग ही उन्होंने सब कुछ किया, वैसे ही आपके पास भी एक एक्शन प्लान होना चाहिए उस हैबिट का जो आप पूरे डिसिप्लिन के साथ फॉलो करना चाहते हो। हाँ, पर अभी आप अपने डिसिप्लिन का एक्शन प्लान बनाओगे कैसे? तो आपके एक्शन प्लान में कुछ पॉइंट्स ज़रूर होने चाहिए। पहला point, action to be taken. जाहिर सी बात है आप ये प्लान कोई डिसिप्लिन फॉलो करने के लिए बना रहे हो, इसलिए पहले आपको लिखना पड़ेगा क्या-क्या एक्शन आपको लेने पड़ेंगे वो डिसिप्लिन स्टार्ट करने के लिए। जैसे अगर आप रोज़ सुबह जल्दी उठना चाहते हो तो फर्स्ट एक्शन आपको लेना पड़ेगा कि आपको जल्दी सोना है। देन दूसरा point, time to start the task. तो पहले एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग आप कल से रोज़ सुबह जल्दी उठोगे, सो मेक श्योर आपने अपना अलार्म एवरी डे पर सेट किया हो, क्योंकि याद रखना अगर आप किसी काम को हर रोज़ एक ही टाइम पे करोगे तो वो आपकी एक रूटीन बन जाएगी जो आपको डिसिप्लिन रहने में बहुत हेल्प करेगी।
तीसरा पॉइंट, पोटेंशियल प्रॉब्लम्स। किसी भी काम को करते समय प्रॉब्लम्स तो आएंगे ही, इसलिए आपको अपने एक्शन प्लान में ये भी इंक्लूड करना पड़ेगा कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स आप फेस कर सकते हो। जैसे अगर हम पहले एग्जाम्पल की ही बात करें तो क्या-क्या प्रॉब्लम्स आपको फेस करने पड़ सकते हैं अगर आप रोज़ सुबह जल्दी उठना चाहते हो तो। पहला तो आपका उठने का मन ही नहीं होगा, आपका अलार्म बजेगा, आप उसे बंद करोगे और फिर से सो जाओगे। तो इन प्रॉब्लम्स के बारे में भी आपको लिखना पड़ेगा। देन चौथा पॉइंट, पोटेंशियल सॉल्यूशंस। आप अपने किसी फ्रेंड, अगर मेस में रहते हो तो अपने रूममेट को बोल के रख सकते हो कि अगर आपके अलार्म बजने के बाद भी आप ना उठो तो आपको ज़रूर उठा दे। एंड पांचवा पॉइंट, ट्रैक योर प्रोग्रेस। आपने प्लान बनाया है आप किस तरह से सब कुछ कर रहे हो उसका रिकॉर्ड रखने के लिए, इसलिए आपको एक टाइम फ्रेम सेट करना पड़ेगा। फिर उस टाइम फ्रेम के ख़त्म होने के बाद आपको देखना है आप कितने दिन तक डिसिप्लिन के साथ ठीक से सब कुछ कर पाए। हाँ, आप कभी-कभी फेल हो सकते हो, पर आपको उस पर डीमोटिवेट नहीं होना है, ना ही खुद को दोष देना है, बल्कि उस प्रोग्रेस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग खुद को नेक्स्ट टाइम और भी बेहतर बनाना है। आप सबसे अच्छा 21 दिन का टाइम फ्रेम सेट कर सकते हो किसी भी चीज़ में डिसिप्लिन रहने के लिए, क्योंकि 21 दिन लगता है किसी भी काम को एक हैबिट बनने में और 90 डेज़ में वो हमारी परमानेंट लाइफस्टाइल बन जाती है। Step number 4, overcoming temptations. आपने ये बात तो कई बार सुनी होगी कि लाइफ में अगर आपको कुछ बड़ा अचीव करना है तो आपको अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा। वो कंफर्ट जोन जो हमारा लेजी ब्रेन हमारे चारों तरफ बनाता है और जिसके अंदर ही हम सिर्फ रहना चाहते हैं। इसलिए अक्सर जब हम कोई डिसिप्लिन फॉलो करते हैं तो वो जनरली हमें हमारे कंफर्ट जोन से बाहर निकालती हैं, जहाँ से हम निकलना भी नहीं चाहते और दूसरी तरफ लाइफ को हम बेहतर भी बनाना चाहते हैं। तो इस सिचुएशन में ही हम बहुत ज़्यादा स्ट्रेस के शिकार हो जाते हैं और एग्जॉस्टेड फील करने लगते हैं। पर अपने आप को पहले के आप जो थे, जो डिसिप्लिन फॉलो नहीं करता था, उससे एक नए आप जो बहुत ज़्यादा Self Discipline है उसमें कन्वर्ट करने में समय लगेंगे और आपको इन टेम्पटेशन से भी गुजरना पड़ेगा। इससे थोड़ा बहुत छुटकारा पाने का उपाय ये है कि आप अट्रैक्शन से दूर रहो। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप स्मोकिंग छोड़ना चाहते हो तो उन जगहों में और उन दोस्तों से मिलना बंद करो जिनके साथ जहां आप ज़्यादा स्मोक करते थे। एंड हमेशा लॉन्ग टर्म में ग्रेटिफिकेशन पाने की कोशिश करो, ना कि सिर्फ इमीडिएट ग्रेटिफिकेशन के पीछे छूटो। जैसे एक दिन सुबह को अगर आप ज़्यादा सो गए तो आपको इमीडिएटली थोड़ा आराम मिलेगा, बट लॉन्ग टर्म में आप खुद को ही गिल्टी मानोगे क्योंकि आपने अपनी डिसिप्लिन फॉलो नहीं की। पर जो भी करो डिफ़िकल्टीज तो आएंगी ही डिसिप्लिन बिल्ड करने के रास्ते में, क्योंकि जो आप चाहते हो लाइफ में उसके लिए आपको वो करना पड़ेगा जो आप बिल्कुल भी करना नहीं चाहते। Step number 5, motivate yourself. सिर्फ अपने डिसिप्लिन रहने का कारण निकाल के, अपने इमोशंस को कंट्रोल करके, एक्शन प्लान बना के और टेम्पटेशंस को सहकर आप Self Discipline नहीं बन सकते अगर आप खुद को मोटिवेट ही ना कर पाओ। बल्कि बहुत सारे स्टडीज से ये प्रूफ हुआ है कि आप ज़्यादा दिन तक अपने गोल पे कमिटेड नहीं रह सकते अगर आप खुद को और मोटिवेट ना कर पाओ आगे बढ़ने के लिए।
पर खुद को मोटिवेट रखे कैसे? तो इसके लिए कुछ कुछ टाइम के बाद अपने आप को एक रिवॉर्ड दो, पर मेक श्योर वो रिवॉर्ड ऐसा ना हो जो आपके डिसिप्लिन का ही खिलाफ हो। जैसे अगर आपने 21 दिन का एक्शन प्लान बनाया है कि आप वेट लॉस करोगे, तो 21 दिन के बाद जब आप शायद मान लो 5 केजी वेट कमा लोगे, तो आप अपने आप को एक टी शर्ट गिफ्ट कर सकते हो जो आपको अपने में ही प्रूफ करेगा कि हाँ आप ये कर सकते हो, बजाय एक चीज़ी पिज़्ज़ा खाए। सेकेंड, इनफ स्लीप लो। हाँ, मैंने इस वीडियो में काफ़ी बार जल्दी उठने के डिसिप्लिन के बारे में बताया, पर इसका मतलब ये नहीं कि आप कम सो। एक एवरेज इंसान को 7 से 8 घंटे की नींद चाहिए ही होती है, और अगर आपकी नींद ही पूरी नहीं होगी तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। इसलिए जल्दी उठने का डिसिप्लिन बनाओ, पर उससे पहले सबसे ज़रूरी जल्दी सोने जाओ। तो ये सब बातें मैंने आपको कार्टिस लियोनी की बुक Self Discipline से बताया। चलिए सब कुछ जल्दी एक बार रिवाइज कर लेते हैं। बुक में ऑथर ने 5 स्टेप्स के बारे में बताया है। Step number 1, find your why. आप कोई डिसिप्लिन क्यों फॉलो करना चाहते हैं उसका कारण पहले जान लो। Step number 2, don't let your emotions control yourself. अपने इमोशंस के अकॉर्डिंग डिसिप्लिन मत रहो, क्योंकि हमारे इमोशंस अप डाउन होते रहते हैं। इसलिए अगर आपको कभी मन ना भी करे डिसिप्लिन रहने का, फिर भी रहो। Step number 3, create a action plan. एक अच्छा एक्शन प्लान बनाओ और उसके अकॉर्डिंग ही सब कुछ करो। Step number 4, overcoming temptations. Video के शुरू में ही मैंने आपको कहा था डिसिप्लिन रहने का मतलब वो काम करना है जो आप करना नहीं चाहते, इसलिए डिफिकल्टीज तो आएंगी ही। Step number 5, motivate yourself. खुद को Self Discipline बनाना बहुत मुश्किल है और इसमें समय भी बहुत लगता है, इसलिए बीच-बीच में खुद को छोटे-छोटे रिवॉर्ड्स दो जो मेक श्योर आपके डिसिप्लिन के अगेंस्ट ना हो। इस बुक की हार्ड कॉपी अभी तक मार्केट में अवेलेबल नहीं है, वरना मैं आपको परचेस लिंक प्रोवाइड कर देता, बट इसका फ्री बुक मैं आपको दे रहा हूँ, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करो एंड जाके ये बुक पढ़ो। काफ़ी छोटी बुक है बट बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल है। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करो, कमेंट करके बताओ और क्या आप चाहते हो। बाय द वे वो तो आप अभी कम्युनिटी टैब में भी बोल सकते हो। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। हम मिलेंगे बहुत जल्द एक ऑसम वीडियो के साथ, तब तक सीखते रहे, सिखाते रहे। जय हिंद।